दोस्तों गर आप एनिमेटेड शोट फिल्प बनाना चाहते है या फिर यूट्यूब के लिए एनिमेटेड वीडियो बनाना चाहते है तो यह वीडियो का अंतक जरू देखे तो दोस्तों यहां पर मैं आपको पूरी इंफर्मेशन देने वाला हूँ कि आप इस तरह के यूट्यूब चैनल भी है और वहां पर हम जो है किड्स रिलेटेड वीडियो बनाते हैं और उसकी जो हैंने प्रोडक्शन पाइपलेन हमारी क्या है इसके बारे में ने दो साल पर अपना है कि यह वाला वीडियो अपलोड किया था जिस्वे मेंने स्टेप बाइस्टेप ह हम कर दो हम के इस तरह से वीडियो बनाते हैं तरह के अनिमेसर वीडियो तुसके बारे में शेयर गया था तो यह वीडियो की link आफर डिश्क्रिप्टीर मिल जाएगी तो यह जो पूरा process था हूँ हमारा 3-D animation जो वीडियो ती उसका process था और यहां पर जिव तो काफी सारी YouTube चैनल से जो 3D animation बनाते हैं like make joke of ठीक है तो इस तरह के आप animation वीडियो बना सकते हो हमारे इस course की मदद से और अभी जो में production process आपको बताने वाला हूं इसकी मदद से अगर आप इस तरह के वीडियो बना के अपनी YouTube चैनल चलाते हो तो काफी लोग पसंद करते हैं ठीक है तो यहां पर सब्सक्राइबर आप देख सकते हो कि इस तरह के वीडियो देखने में तो इस तरह के एनिमेशन बनाना बहुत मुश्किल भी नहीं है और एक वीडियो बनाने हैं तो इसका प्रोसेस क्या होगा ठीक है तो दोस्तों इस तरह के एनिमेशन वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले और आगे के कौन सेटेप ही उसके बने बात करें और भी जो नेक्स्ट वमारा वीडियो सीरीज आने वाला है वह है आपको एनिमेशन वीडियो से बनाने में जो भी कुछ रिक्वाइर है वह सारे स्टेप जो हम कवर कर रहे हैं और यहां पर जो भी इस तरह के यूट्यूब वह इसी प्रोसेस से अपने वीडियो बढ़ाते हैं तो दूस्ते यहां पर थ्री स्टेप में जो है आपको अपना एनिमेशन वीडियो बना सकते हो फर्स्ट टेप है वह प्री प्रोड़क्शन जिसमें क्या होता है कि सबसे पहले हम अपने टोपिक्स को जो है फाइंड करते है और फनी वीडियो के लिए तो बहुत इंपोर्टन है कि जो भी बंदा वोईसओर कर रहे है वह जो है एक अच्छा आवाज दे पाए अपने वोईसओर में और दूस्तों उसका वोईसओर अच्छा होगा तभी जो है वीडियो का जो है एक अच्छा क्वालीटी बन आण होगे कि यह स्टोरी बोट्टी जाती है और पाव बेजिक अगर थोड़ा बहुत जानते हो तो अपने सिंस को डिवाइट कर सकते हो सकेशिंग के तुरू है नंबर वण सीन में इस तरह का एण्वरमेंट होगा यहां पर डूसरा केरेक्टर यहां पर होगा यहां से य पर इसीज जो है आप डिसाइट कर लो अपने स्टोरी बोर्डिंग में बाद में जाके आपको जो है आगे प्रोडक्शन करना है तो नेग्स टेफ है वह प्रोडक्शन का तो वहाँ पर आपके पास सबसे पहले जो है मोडल सब बनाने होगे रेडि होने चाहिए ठीके तो उसके लिए प्रेडि करने के लिए आपको बनाने के ओगे आपको जो हुआ मने गूरुalsoरर जो आखattendций एकशीरिंग और ये हो जाने के पास सब अब्जेक को एक जगाएं पर इक टा यक साथ में उसका लाइटिंग करना सकी है और उसका रेंडरN ररपोड का इसा वह बीदेख नहारई रेंटर सेटप करना होता तो करेक्टर स्कुलिए हमको व्मोडलिंग पेले करना होता है तो करेक्टर मोडशनी जो है अभी नेक्स्ट हमारा यह पुरा वीडियो सीरीज गगा और देन उसका टेक्सरेंग सेडिंग और डिगंग क्याकिबSuperStff टृब्अट बनाना होता है एक बार बन जया है तो यह प्रोसेसे, चेक्वा के शिखने वाले लीप alleen वा लिपन के सिंखने की यानि की आपका कर शौर जो लिफ से वह इस तरह से मूव होना चाहिए कि वह बोल रहा ऐसा लगना चाहिए इस प्रोसेस को जुो है लीवस्यटिक का जाता है तो यह जो षर शूकरष में शिखने वालेद हुआ जाने के बाद कुने तो रहे इन होता है ठीक है अरश के बाद सीन में क्लोथ और अधर सिम्यूलेशन भी कर सकते हो जैसे कि बेडरूम है और वहां पर खीड़की के ऊपर पड़े यंगे और उसका आपको जोए बाहर से अवात यह इसा दिखाना है तो आपको जोए अपना जो पड़े उसको एनिमेट करना होगा तो इसके लिए जोए एक सिम्यूलेशन की प्रोसेस होती है तो वह करनी होती है तो वह भी हम इसकोर्स में सिखने वाले है तो दोस्तों पार्टिकल के मदद से जोए आप फायर स्मोक उस तरह के अलग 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 टाइप कीवी इफेक्स वगेरा जो है क्रिएट कर सकते हो तो यह जो है पार्टिकल में आती है तो यह भी जो है आपको बहुत ध्यान से देखना होता है कि रेंडर सेटिंग आपने क्या रखा है और रेंडर टाइम क्या लग रहा है तो फाइनल रेंडर हो जाने के बाद जो थर्ड स्टेप है वह पोस्ट प्रोडक्शन का यहां पर जो है आप अपर एफेक य जो है वहां पर इफेक्स बगेरा डाली जाती है वह जाने के बाद फाइनल जो है वीडियो एडिटिक के लिए आप एड़ प्रीमियर यूज कर सकतो या फिर फाइनल कट प्रो तो उसमें जो है आप वीडियो को इंपोर्ट किजिए एक दुसरे के साथ मर्ज किजिए टां लग लग वीडिया प्लेटफॉम पर सेर कीजिए और प्रमोर्शन के लिए जो है आप छोटा से एक टेलर बना सकते हो अपने वीडियो का उसको आप सोचल मीडिया पर सेर कर सकते हो तो दोस्तों यह त्री स्टेप में जो है एनिमेशन शोर्ट फिल्प बनती है या फिर ए रज़ेदार बनेगा और यहां पर जो है मैंने नेक्स स्लाइड में थोड़ा सा ग्राफिकली आपको एक्स्परेंड किया है कि कैसे यह प्रोसेस रहता है पहले आइडिया से लिए स्टोरी फिर उसका स्टोरी बोडिंग हो गा उसका अप एनिमेटिक बना सकते हो एनिमेट कि अपने जो भी ये सेट अप किया है उसमें क्या बेटर कलर गोमिनेशन हो सकता है और कौन से एंवार्मेंट में पिछे रखना है कुछ नहीं रखना है वह सारा डीजैन में डीशाइड किया जाता है बाद में लियाओट एन आर एंडी मोडलिंग धिके मोडलिंग का जह स बताया टेक्सरिंग यह सारा जैसे मैंने प्रोसेस बताया उस तरह से यहां पर चल रहा है और पोस्ट प्रोडक्शन में जो है यहां पर कमपोजिटिंग टूडीवी एफेक्स मोसन ग्राफिक कलर करेक्शन एट फाइनल आउटपुट तो दोस्तों अगर आप मिलने वाला है और मेरा आपको सपोर्ट भी मिलेगा अगर आप इस पेड़ को सको जोइन करते हो तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही और अभी नेक्स जो हमारा वीडियो है वह केरेक्टर मोडलिंग का तो जितने मेरे पेड़ कोर्स के मेंबर आप ज़रूर पीछे के व प्रेंस पिले मिले ते बाबाइ